तलाक लेने के लिए अब साल भर तक पति पत्नी को अलग रहने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अगर आपसी सहमति से तलाक लिया जाए तो एक साल तक दोनों पति पत्नी को इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। बल्कि एक साल की अवधि से पहले ही अगर पति पत्नी चाहे तो तलाक ले सकते हैं। ये फैसला केरल हाई कोर्ट ने बीते दिन सुनाया है। केरल हाई कोर्ट की बेंच ने आपसी सहमति से पति पत्नी के बीच एक साल के अलगाव की अवधि को मौलिक अधिकार का उल्लंघन माना और तलाक अधिनियम की धारा दस ए को रद्द कर दिया है। इस अधिनियम में एक साल तक अलग रहने की बात की गई थी, जिसे हाई कोर्ट ने अवैध माना है। इस वीडियो में सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे कि आखिर हाई कोर्ट ने ये फैसला क्यों सुनाया है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं Janta Junction. केरल हाई कोर्ट ने बीते दिन एक ऐसा फैसला सुनाया है जिसके तहत अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर की धारा दस ए को रद्द कर दिया गया। तलाक लेने के लिए अब एक साल तक का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ये हाई कोर्ट के मुताबिक मौलिक अधिकार का उल्लंघन है। कोर्ट ने कहा कि ये एक असंवैधानिक धारा है जिसके तहत, जिसके वजह से हम इस अधिनियम को रद्द करते हैं और ये फैसला सुनाते हैं कि अब पति पत्नी जब चाहे तब तलाक ले सकते हैं, लेकिन तलाक आपसी सहमति से होना चाहिए। बीते दिन शुक्रवार को ही हाई कोर्ट ने ये फैसला सुनाया है, जहां हाई कोर्ट के जस्टिस ए मोहम्मद मुश्ताक और शोभा अनप्पा एपेन की पीठ ने केंद्र सरकार को ये निर्देश दिया है कि वो वैवाहिक विवादों में पति पत्नी के सामान्य कल्याण को बढ़ावा देने के लिए भारत में एक समान विवाह संहिता पर विचार विमर्श करे, क्योंकि मौजूदा अधिनियम की धारा दस ए से पति पत्नी के मौलिक अधिकार का उल्लंघन हो रहा है। इस वजह से अदालत ने भारतीय तलाक अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर की धारा दस ए को रद्द कर दिया है और इसके तहत निर्धारित एक साल की अवधि को खारिज कर दिया है और इस एक साल की अवधि से पहले ही तलाक देकर ये ऐतिहासिक फैसला सुनाया है। आपको बता दें कि ये फैसला तब लिया गया जब केरल के ही एक पति पत्नी ने फैमिली कोर्ट में तलाक को लेकर याचिका दायर की थी, जहां पर फैमिली हाई कोर्ट में एक्ट की धारा के तहत तलाक की याचिका दायर करने के लिए शादी के बाद एक साल तक अलग-अलग रहना अनिवार्य बताया गया, जिस पर पति पत्नी फैमिली कोर्ट के इस आदेश के खिलाफ हाई कोर्ट में एक याचिका दायर करते हैं और उन्होंने कहा कि हमें शादी के बाद एक साल तक अलग-अलग रहने के बाद तलाक नहीं लेना है, बल्कि हम लोग अभी तलाक लेना चाहते हैं। जिसके बाद पति पत्नी ने दस ए को एक असंवैधानिक धारा बताया और हाई कोर्ट में एक याचिका दायर कर दी, जिसके बाद ही मोहम्मद मुश्ताक और न्यायमूर्ति शोभा अनम्पा के बेंच ने ये फैसला सुनाते हुए कहा कि विधायकों ने अपने विवेक के मुताबिक इस तरह के एक साल की अवधि लगाई थी ताकि पति-पत्नी द्वारा अगर तलाक का फैसला गुस्से में आकर लिया गया है तो एक साल की अवधि तक दोनों अलग-अलग रहकर ये समझ जाएं कि क्या वो सचमुच में तलाक लेना चाहते हैं और अगर एक साल के बाद वो लोग अपनी शादी को टूटने से बचाना चाहें तो वो बचा सकते हैं, या फिर एक साल के बाद वो लोग तलाक ले सकते हैं। कोर्ट ने ये भी कहा कि भारतीय सामाजिक संदर्भ में विवाह दो व्यक्तियों के बीच होता है, लेकिन इसे एक मजबूत परिवार और समाज की नींव रखने के लिए एक संघ के रूप में ज़्यादातर देखा जाता है। पारिवारिक संबंधों के आधार पर कई कानून बनाए गए हैं और इसके साथ साथ कई अधिकार भी दिए गए हैं, लेकिन अठारह सौ उनहत्तर की धारा दस ए के तहत अगर कोई पति पत्नी अपना तलाक नहीं लेना चाहते हैं तो वो लोग आपसी सहमति से अपना तलाक इस इस अधिनियम को बिना मानते हुए भी ले सकते हैं। यानी कि आपसी सहमति से उन लोगों को एक साल की अवधि तक अलग अलग रहने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो लोग ये किए बिना भी तुरंत आपसी सहमति से तलाक ले सकते हैं। बाकी ये फैसला केवल केरल हाईकोर्ट ने सुनाया है, जहां पर कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये संविधान के अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर की धारा दस एक अपमान है। फिलहाल केरल हाईकोर्ट के फैसले के बाद दोनों पति पत्नी आपसी सहमति से तलाक ले चुके हैं और उन्हें एक साल तक अलग रहने की भी जरूरत नहीं पड़ी, बल्कि कोर्ट ने यहाँ पर अलग अलग रहना अनिवार्य नहीं बताया और पहले ही तलाक की अनुमति दे दी। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।